नमस्कार, मेरा नाम gyaneshwar है और आपने देखना शुरू किया है Live Cities का विशेष कार्यक्रम सुबह की चाय। देखिए, बिहार में सीट शेयरिंग एनडीए में अंतिम चरण में है। हालांकि मुख्यमंत्री Nitish Kumar लंदन में है, लेकिन खबरें ये आ रही है कि लंदन से भी वे BJP के संपर्क में हैं। amit shah से बातचीत चल रही है, जेपी नड्डा से भी बातचीत हुई है। तो देखिए, आज का दिन जो है वह एनडीए के लिहाज से बड़ा दिन है। आज कई फैसले होने हैं। नई Delhi में बड़ी बैठक है और इस बैठक में शामिल होने के लिए बिहार के दोनों डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी, जो BJP के स्टेट प्रेसिडेंट हैं, और साथ में दूसरे डिप्टी सीएम विजय कुमार सिन्हा भी Delhi रवाना हो गए हैं। तो देखिए, यह बड़ी खबर, आज Delhi में मैराथन मीटिंग होगी। बिहार में सहयोगियों को कितनी सीटें दी जा रही है, इस पर फैसला होगा कि कौन सी पार्टी को कितनी सीटें। जेडीयू को लेकर कोई लोचा नहीं है। हां, कुछ सीटें जो बदली जानी है, जिस पर Nitish Kumar सहमति जता चुके हैं और जिसके बारे में BJP ने भी कहा है कि हां, यदि ये सीटें आप हमें दे दें तो अच्छा होगा, तो इस पर भी फैसला हो जाएगा। लेकिन इससे भी बड़ी खबर आपको यह बताएं कि mukesh sahani की एंट्री एनडीए में हो रही है और इस मामले में भी आज का दिन, या यूं कहें कि अगले 48 घंटे बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, mukesh sahani कल शाम को ही Delhi से पटना लौटे थे, लेकिन पटना लौटते ही उन्हें फिर से Delhi से बुलावा आ गया। कहा जा रहा है कि वे एनडीए के नेताओं के संपर्क में हैं, उनकी बातचीत amit shah से भी संभव है और mukesh sahani की एंट्री करीब करीब एनडीए में तय हो गई है। और इस पर Nitish Kumar ने भी रजामंदी दे दी है कि mukesh sahani को भी ले आया जाए। तो mukesh sahani को कितनी सीटें मिलेगी, यह बड़ी बात है। देखिए, जो बातें पहले चल रही थी उससे आगे अब बात जा रही है, मतलब एक से अधिक सीट और निषाद आरक्षण पर कुछ आश्वासन भी। देखिए, BJP की जो तैयारी है वह इंडिया ब्लॉक के पास कोई स्पेस नहीं छोड़ना चाहती है। mukesh sahani का आना और Chirag Paswan का बने रहना एनडीए में, यह बड़ी बात होगी। और जो narendra modi और amit shah ने लक्ष्य रखा है कि बिहार में 40 की 40 सीटें जीतेंगे, हालांकि यह कठिन काम है। यदि आज की तारीख में भी इंडिया ब्लॉक, आरजेडी, कांग्रेस टिकटों का ठीक से बंटवारा कर दे, लेफ्ट के साथ सम्मानजनक समझौता हो जाए, लेकिन mukesh sahani की एंट्री हो रही है और यह एंट्री बड़ी बात है। देखिए, mukesh sahani अति पिछड़ी जाति के बड़े नेता बनकर उभरे हैं और इसमें कोई शक नहीं कि जो निषाद आंदोलन उन्होंने छेड़ा, निषाद को आवाज दी, आज वे निषादों के सबसे बड़े और सर्वमान्य नेता हैं। देखिए, आपको याद रखना चाहिए कि BJP ने उत्तर प्रदेश में भी संजय निषाद के साथ समझौता किया, संजय निषाद को भी सीट दिया और संजय निषाद के साथ BJP की दोस्ती चल रही है। तो बिहार में mukesh sahani नए दोस्त हो सकते हैं। हालांकि mukesh sahani के लिए आरजेडी से भी ऑफर है, तेजस्वी यादव से भी ऑफर है। और देखिए, अब यदि हम चर्चा कर लें जो एमएलसी के नाम तय किए गए BJP से, कल ही ऐलान हुआ, शाहनवाज हुसैन पैनल कर दिए गए। शाहनवाज हुसैन BJP के बड़े चेहरा रहे हैं, अल्पसंख्यक चेहरा रहे हैं और कहा जा रहा है कि मुस्लिम होने की सजा उन्हें मिल गई। अब शाहनवाज हुसैन के पास क्या रास्ता बचा है? खबर यह भी आ रही है कि शाहनवाज हुसैन से इंडिया ब्लॉक के नेताओं ने संपर्क साधा है, लेकिन शाहनवाज हुसैन जिनकी इतनी लंबी पारी BJP के साथ है, वे क्या करेंगे यह देखने की बात होगी। वे उम्मीद कर रहे थे कि जब उन्हें Delhi से बिहार भेजा गया, एमएलसी बनाया गया, बिहार में उद्योग मंत्री बने, अच्छा काम किया, तो उन्हें फिर से मौका मिलेगा। भागलपुर से चुनाव लड़ने की बात में थोड़ी सी परेशानी यह है कि सीट जो है वह जेडीयू की है, तो किशनगंज क्या वे लड़ने जाएंगे? किशनगंज शाहनवाज हुसैन नहीं लड़ना चाहेंगे। ऐसे में देखिए इंडिया ब्लॉक की नजर शाहनवाज हुसैन पर रहेगी। शाहनवाज हुसैन उदास हुए, निराश हुए। देखिए, जब कल टिकटों का ऐलान हो रहा था तो शाहनवाज हुसैन मोतिहारी में सभा कर रहे थे, मीटिंग कर रहे थे एनडीए के पक्ष में। वहीं उन्हें जानकारी मिली कि देखिए वे बेटिकट कर दिए गए। तो यह शाहनवाज हुसैन की खबर। अब देखिए जो तीन नाम ऐलान किए गए, मंगल पांडे तीसरी बार बिहार विधान परिषद भेजे जा रहे हैं। मंगल पांडे संगठन के आदमी हैं, रणनीतिकार हैं और कई प्रदेशों को के चुनाव में वे भाजपा के प्रभारी रहे हैं, जीत दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है और अभी बंगाल के प्रभारी हैं। सबसे कठिन प्रदेश का प्रभारी BJP ने उन्हें बना रखा है, तो मंगल पांडे पर भरोसा। और देखिए मंगल पांडे दूसरे ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें तीसरी बार बिहार विधान परिषद के लिए भेजा जा रहा है। देखिए इसके पहले सुशील कुमार मोदी अकेले ऐसे थे जिन्हें तीसरी बार बिहार विधान परिषद BJP ने भेजा था। सुशील कुमार मोदी की तो रिटायरमेंट हो चुकी हुए। देखिए अब किसी तरीके से हमें नहीं दिखाई पड़ रहा है कि वे मुख्य धारा की राजनीति में सामने आने वाले हैं। तो मंगल पांडे की बात हो गई। डॉक्टर लाल मोहन गुप्ता, जिनके बारे में हमने कल ही आपको बताया था कि देखिए जब ऐलान हुआ तो लोग पता ही नहीं कर पा रहे थे कि डॉक्टर लाल मोहन गुप्ता हैं कौन। हमने कुछ देर अभ्यास किया, लोगों से बातचीत की तो मालूम हुआ कि मुंगेर के जिलाध्यक्ष रहे हैं, बांका के प्रभारी हैं और डॉक्टर लाल मोहन गुप्ता के नाम से यह पता चलता है कि वे वैश्य हैं। लेकिन जब हमने तहकीकात की तो मालूम हुआ कि वे वैश्य नहीं हैं, वे जाति के तांती हैं जो बिहार में शेड्यूल कास्ट में शामिल है। तो तांती हैं डॉक्टर लाल मोहन गुप्ता, मुंगेर के रहने वाले हैं और BJP के साथ बहुत लंबे समय से हैं, जनसंघ के समय से हैं। कहा जाता है कि बहुत गरीब हैं, कार्यकर्ता हैं और उनका जो घर भी है वो पक्का घर नहीं है। जब निखिल चौधरी कटिहार में BJP के उम्मीदवार हुआ करते थे तो वे उनके मुख्य कर्ता धर्ता हुए करते हुआ करते थे। और 2014 में जब एनडीए गठबंधन के प्रत्याशी के रूप में बीना देवी मुंगेर में चुनाव मैदान में आई थी ललन सिंह के खिलाफ, जेडीयू के प्रत्याशी ललन सिंह के खिलाफ 2014 में जेडीयू अलग चुनाव लड़ रहा था, तो ये डॉक्टर लाल मोहन गुप्ता थे जो सूरजभान सिंह के साथ चुनाव की रणनीति बनाने में, एनडीए की रणनीति बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहे थे जमालपुर और उधर वाले इलाके में। तो डॉक्टर लाल मोहन गुप्ता की पहचान यह है। अब देखिए तीसरा नाम अनामिका सिंह पटेल। अनामिका सिंह जो हैं, देखिए उनका पूरा नाम अनामिका सिंह पटेल है, इधर के दिनों में चर्चित थी और मीडिया पैनलिस्ट थी, BJP का पक्ष, एनडीए का पक्ष मजबूती से रख रही थी, तो अनामिका सिंह पटेल। तो ये सारे घटनाक्रम जो हैं, और उधर इंडिया ब्लॉक की बात करें तो इंडिया ब्लॉक में इस बात का इंतजार किया जा रहा है कि पहले एनडीए फैसला कर ले, कि एनडीए फैसला कर ले। एनडीए में Chirag Paswan की क्या बात होती है, mukesh sahani की क्या बात होती है। एनडीए के भीतर से ही खबर है कि यदि mukesh sahani आ रहे हैं और उन्हें एक से अधिक सीट मिल रही है तो फिर दूसरे सहयोगी जिन्हें एक से अधिक सीटें मिलने की बात कही जा रही है उनकी सीटें कम हो सकती है। mukesh sahani के लिए कुछ राहत Nitish Kumar भी अपनी सीटों में दे सकते हैं, शायद एक सीट छोड़ दें, यह खबर है, क्योंकि mukesh sahani Nitish Kumar की पसंद भी हैं। तो बड़ा सवाल यह पैदा होगा कि जब mukesh sahani आएंगे, बिहार में उनके मतदाता हैं, उनके वोटर हैं जो निषाद जाति के हैं, उन्होंने उपचुनाव में अपनी ताकत दिखाई है, तो mukesh sahani जब आएंगे तो Chirag Paswan को जो मिलने वाली सीटें हैं, क्या उनमें एक सीट कम हो जाएगी, चार से एक कम हो जाएगा या पांच में एक कम हो जाएगा? हमारी जानकारी चार सीटों की है। और देखिए अभी जो इंतजार है, जिस बात की प्रतीक्षा है, वह प्रतीक्षा है कि BJP पशुपति कुमार पारस के साथ क्या बातचीत कर रही है, क्योंकि देखिए आज की तारीख में पशुपति कुमार पारस के पांच पांच सांसद हैं, जिनमें दो तो इधर उधर होते दिख रहे हैं, बीना देवी और महबूब अली कैसर। बीना देवी ने तो बिल्कुल पूरे तौर पर अपने को यह कह दिया है कि हमारे नेता Chirag Paswan हैं, लेकिन महबूब अली कैसर अभी इधर भी हैं, अभी उधर भी हैं। पर Chirag Paswan के साथ तीन, माफ कीजिएगा, पशुपति कुमार पारस के साथ तीन, पशुपति कुमार पारस स्वयं, प्रिंस राज दूसरे और चंदन सिंह, सूरजभान सिंह के भाई चंदन सिंह, ये तीन तो हैं। तो इन तीन का क्या होगा, इन तीन के बारे में क्या निर्णय लिया जा रहा है, इनमें से कितनों को लोजपा पारस के सिंबल पर लड़ाया जाएगा या फिर BJP अपने सिंबल पर लड़ाएगी। देखिए नवादा की सीट के बारे में खबर यह है कि BJP ने यह सीट मांगी है, BJP ने यह सीट ली है, तो वहां चंदन सिंह फिर से लड़ाए जा रहे हैं। देखिए बिहार की राजनीति में, बिहार में भूमिहार राजनीति में सूरजभान सिंह एक बड़े फैक्टर हैं और बिहार में भूमिहार राजनीति को जब समझते हैं, भूमिहार जाति की ताकत को समझते हैं, तो देखिए चुनावी राजनीति में लोग कहते हैं, जैसे आप कहते हैं कि ये जाति जो है दही में जोरन का काम करती है, वैसे ही भूमिहार के बारे में आज हमने Delhi में सुना कि भूमिहार खाने में, किसी भी लंच और किसी भी डिनर में नमक का काम करता है। और नमक की ताकत को आप समझते हैं, नमक स्वादानुसार, नमक यदि आपने अधिक डाल दिया तो खराब, नमक यदि कम डाल दिया तो खराब, नमक को बराबर रखिए। तो सूरजभान सिंह की ताकत बिहार में भूमिहार नेताओं की जब बात होती है, सूरजभान सिंह की बात होती है, अनंत सिंह की बात होती है, ललन सिंह की बात होती है, अखिलेश सिंह की बात होती है और गार्जियन के तौर पर सीपी ठाकुर की बात होती है। तो नवादा में चंदन सिंह या फिर BJP से जो नाम चल रहे हैं विवेक ठाकुर, जो इन दिनों नवादा में परिभ्रमण भी किए हैं, और फिर तीसरा नाम हिसुआ के पूर्व विधायक जो हैं उनका नाम भी अनिल सिंह। तो, तो इनमें से किसके बारे में क्या फैसला होगा तो यह देखने की बात होगी। तो आज का दिन जो है वह महत्वपूर्ण होगा एनडीए में। एनडीए में बड़ी बैठक Delhi में होगी जिसमें विनोद तावड़े भी शामिल होंगे, सम्राट चौधरी भी शामिल होंगे, विजय कुमार सिन्हा भी शामिल होंगे, मंगल पांडे भी शामिल होने के लिए कल रात को ही Delhi पहुंच गए थे। आज मीटिंग में शामिल होने के बाद वे पटना वापस आएंगे, आज रात को या कल सुबह वापस आएंगे, क्योंकि कल 11 मार्च है, बिहार विधान परिषद के चुनाव के लिए नामांकन की तारीख का अंतिम दिन है। वे नामांकन दाखिल करेंगे। उनके साथ डॉक्टर लालमोहन पटेल और अनामिका सिंह, डॉक्टर लालमोहन गुप्ता और अनामिका सिंह पटेल। और जब नामांकन का समारोह होगा तो सम्राट चौधरी भी उपस्थित रहेंगे, विजय कुमार सिन्हा भी उपस्थित रहेंगे और जेडीयू की ओर से विजय कुमार चौधरी, अशोक कुमार, अशोक चौधरी, इनकी उपस्थिति दिखाई पड़ेगी। तो आज का दिन mukesh sahani के फैसले का दिन है, 24 घंटा या 48 घंटा, आज नहीं तो कल। और यदि ये फैसला नहीं हुआ तो फिर mukesh sahani की गाड़ी जो है वह दूसरी ओर भी जा सकती है। तो क्या होता है यह आपको हम बताएंगे, आप देखते रहिए Live Cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Live Cities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।